नमस्कार दोस्तों मैं सुनिल्ब आटो और स्वागत करता हूँ आपका नई वीडियो में मैं आज दिखाने जा रहा हूँ रस्गुले कैसे बनाई जाते हैं और इसका बिजनिस कैसे किया जाता है जो मत पहले जो बनाई आते थे रस्गुले वह हाथ से गोलियां ओती थी मल् स्वागत है जो रसकुल मेश बनाई जाते हैं वह प्यूर दूद का चेनह होता है उसमें त्यार होते हैं क्योंकि जिसमें कोही किसी तुरह की मिलावट नहीं हो सकती जो दूद होता है उसके अंदर पानी निकल जाता है चैना बचता है अगर फुल क्रीम का दूद होगा तो उसका चैना अच्छा निकलेगा और मार्जन भी अच्छा आएगा जो आप देख रहे हैं यह गोलियां हो रही है जो मसीन चला ही जा रही थी यह गोलियां रखी है पहले हाथ से होती थ प्राइम बहुत लगता था लेकिन अब यह मसीन द्वारा गोलियां त्यार होती है और एक गंटे में पहले जो पीड़े हैं गोलियां मनाते तेश की गोली वह एक गंटे में तीन सो से चार सो ही आराम से कर पाते थे तसली से कहीं फटना जाए बटना हो जाए लेकिन मसीन म हैं एक गंटे में एक लाग भी कर सकते हो 50 यार बी कर सकते हो कितनी ही पहला सकते हैं लेकिन यह पकाये कैसे जाता है मैं दिखा रहा हूं ये बड़ी बड़ी बटी जो लगी हुए आप देख रहे है इसमें एक बारमान है तो किलो रस्पुले एक बार में पक जाते हैं ताकि चब की पूरती हो सके और मिल जाए यह बड़ी कडाई देख रहे हैं इसमें पानी भी देखना पड़ता है कि पानी कैसे लगा जा रहा है चाजनी गाड़ी तो नहीं होगी पदली तो नहीं होगी यह सारी सुब्दाइं देखनी पड़ती है इसको पकाना बैसे तो आसान है अगर बबब सब्सक्रण पकाने वाले जल्दी से पखा लेते हैं लेकिन अगर नहीं है आप और नहीं पण पाते हैं तो उसके लिए पहले ट्रेंडी पड़ेगे निंग एटिस लिए शीकना पड़ेगा कर पहले ही दि स्थीयाम बंकिट रहा लेकिन अगर आप इसका विज्णिस करना चाते हैं ऑगर गदाम धो ईए जा सकांद है और एक कप संस्क्राइब स्क्राइब करें पर मिलता हूँ एक एक लिए लिए कि अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मैं आपके विजनिस को हर समय उंचायों तक ले जाने में आपकी हर प्रकार से बजस करूंगा मुझे कॉल